Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शेखर, आ गया हूं एक और नई वीडियो लेकर। दोस्तों आज है 17 मार्च 2023 और विज्ञप्ति या शुद्धि पत्र आया हुआ है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की तरफ से। ये है जेल बंदी रक्षक को लेकर। तो जेल वार्डन भर्ती को लेकर दोस्तों यहाँ पर ये आया हुआ है। जेल बंदी रक्षक परीक्षा 2022 के अंतर्गत सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन संख्या इतना इतना दिनांक 15 नवंबर 2022 व शुद्धि पत्र संख्या दिनांक 29 बारह 2022 को प्रकाशित किया गया था। उक्त विज्ञापन के बिंदु एक रिक्तियों का विवरण में राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु आरक्षित पदों का ऊर्ध्वाधर श्रेणीवार यथा अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस सामान्य विवरण अंकित नहीं है। अतः राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु आरक्षित पदों का ऊर्ध्वाधर श्रेणीवार में विभाजन करते हुए रिक्तियों का संशोधन विवरण निम्नवत किया गया है। अब दोस्तों ये जो पद हैं, जेल बंदी रक्षक में 214 पद हैं और रिजर्व बंदी रक्षक में सैंतालीस पद हैं। दोस्तों ये लगभग 200, अगर इन्हें जोड़ेंगे दोस्तों लगभग दो सौ इकसठ पद दोस्तों अब ये हो गए हैं। इसमें ये यहाँ पर दिया हुआ है सामान्य के लिए 113 पद हैं, बाकी अनुसूचित जाति के लिए इकतालीस पद हैं, और जनजाति के लिए आठ पद हैं, पिछड़ा वर्ग के लिए तीस पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए बाईस पद हैं, बाकी रिजर्व बंदी रक्षक में सैंतालीस पद हैं कुल, और सामान्य के लिए चौबीस पद हैं, एससी के लिए नौ पद हैं, बाकी सारा यहाँ पर ये दिया हुआ है। बाकी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित दो पद हैं, पूर्व सैनिक के नौ पद हैं और राजकीय गृह में निवासरत अनाथ बच्चों हेतु नौ पद हैं। बाकी यहाँ पर दोस्तों ये पूरा दिया हुआ है। और फिजिकल दोस्तों इसका जो है अप्रैल से दोस्तों, जैसा कि आयोग ने कहा था दोस्तों, अप्रैल के लास्ट से दोस्तों इसका फिजिकल शुरू हो सकता है। बाकी दोस्तों देखने वाली बात होगी अप्रैल मई में दोस्तों इसका फिजिकल हो सकता है। बाकी पेपर दोस्तों इसका जो है दिसंबर में ही होना है, दिसंबर में दोस्तों होने वाला पेपर इसका, और फिजिकल दोस्तों अप्रैल मई में इसका शुरू हो सकता है। बाकी आप लोग अपनी तैयारी करते रहिएगा। तो ये थी आज की जानकारी। बाकी दोस्तों जो जो पल पल की अपडेट होगी भर्ती संबंधित वो आपको चैनल पर मिलती रहेगी। और होम गार्ड की भर्ती भी पंद्रह दोस्तों पंद्रह अप्रैल के बाद दोस्तों उसके लिए आवेदन शुरू हो सकते हैं। होम गार्ड की भर्ती भी दोस्तों बहुत जल्दी आने वाली है। तो जो इच्छुक महिला उम्मीदवार हैं तो होम गार्ड के लिए भी आप लोग तैयार रहेगा, क्योंकि इस बार पेपर में इमला नहीं लिखाई जाएगी। इस बार वहां पर इसी तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पूछे जाएंगे। तो जो जो महिला उम्मीदवार हैं जो इच्छुक हैं, फिर कई लोग कहेंगे होमगार्ड हैं हम क्या करें, हम होमगार्ड थोड़ी बनेंगे, तो वो लोग ना करें। लेकिन जो जिनको आवश्यकता है तो वो लोग बिल्कुल तैयार रहे महिला अभ्यर्थियों के लिए। तो होमगार्ड के अभ्यर्थी जो, जो भी जाना चाहते हैं उसमें, तो होमगार्ड के लिए जो है पंद्रह अप्रैल के बाद आवेदन प्रक्रिया शुरू होने वाली है, तो बहुत जल्दी उसमें भी सब कुछ हो जाएगा।